आपको थोड़ा भूत इर्षा भी करता हूं। मैं जब विद्यारती था तब साल में मेरे मित्रों को मिलने के नाम पे जे नू एक बार आही जाता था और तब कहता था कि मैं इतना अच्छा पढ़ता तो यहां भी आता और आप सोभागे साली हो देश की एक प्रीमियर चरीत रहे इसको अगर हम जे नू को केरेक्टराइज करें जे नू को एक इंस्टिटुशन की रूप में समिक्चा करें मैं नहीं मानता हूं विश्व में इस प्रकार की मल्टी डाइवर्शिटी के साथ कोई विश्व विद्याल है विश्व करके नव जवानों के अंदर डिगरी हासिल करना उस संधी में उस काल खंड में जाते हुए मन में कई संभावना कई संकाएं कई जिम्मेवारी कई उस्चा कई चिंता के अंदर आप लोग अभी गुजर रहे होंगे गंगा डहबा में अभी आना तो नहीं होगा लाइबरिरी में पढ़ाई के नाम पे आप जो करते हैं उसकी समय भी खतम हो गया अबी समाज जिवन में आप नेत्रूटों करने माले हो इसी संदी में मैं देश की सभी युवामित्रों को आज विशेश करके जो 948 मित्रों को आज भारत आपको सिकृति देगा राश्टर पती जी की उपस्तिति में सिकूर्टी देगा, मैं आपको बधाई देता हूँ मित्रों ये एक रिशर्च इन्वर्शिटी है मैं आपको थोड़ा भूत इर्शा भी करता हूँ मैं जब विद्यार्थी था, तब साल में मेरे मित्रों को मिलने के नाम पे जेन्व एक बार आही जाता था और तब कहता था कि मैं इतना अच्छा पढ़ता तो यहां भी आता और आप सोभागे साली हो देश की एक प्रीमियर इन्वर्शिटी में जिसकी अनेग चरीत रहे, इसको अगर हम जेन्व को करेक्टराइज करें, जेन्व को एक इंस्टिशन की रुप में समिक्चा करें मैं नहीं मानता हूँ विश्व में इस प्रकार की मल्टी डाइवर्शिटी के साथ कोई विश्व विद्याल है पर अभी हमारी रैंकिंग बैवस्ता में जेन्यू नाम के लिए नंबर दो है, लेकिन इस बार नंबर एक हो जाएगा, ये मेरा पुरा विश्वा से मित्रो भारत एक पुरानी सभ्यता है, इस सिविलाइशनल प्रवास में सदैवा भारत की पुंजी आपनी ज्यान पुंज रहा है, नौलेज रिपोजिट्री रहा है भारत की परिचे भारत की ताकत भारत की भौतिक संपत्दा से जादा भारत की ज्ञान संपत्दा के लिए ख्याती है गनित में साहित्य में समाज जिवन की अनुभवों में